हमारी ये कॉन्फ्रेंस इसलिए है, इसका मकसद ये है कि हम आम लोगों तक, जनरल मास तक ये बात पहुंचाए दैट आप वोट करें, आपका आईनी हक है, आप घरों से बाहर निकले, आप वोट करें किसी लायक बंदे को जो कल को पार्लियामेंट में डिज़र्विंग बंदा आपकी बात को आगे तक पहुंचा सके। आप अभी अभी इमोशनल ड्राइव्स हो रही हैं, अभी फेक प्रोमिसेस भी होंगे, बट आपको उसकी तरफ नहीं जाना है। आपको अपने दिल से पूछना, अपने दिमाग से पूछना है, क्या हम इस कैंडिडेट को चुनेंगे, कल को ये हमारी बात आगे तक पहुंचा सकता है, हमारी मदद कर सकता है, हमारे मसले हल कर सकता है या नहीं। और आपका वोट, मेरा वोट, हम सब का वोट मिलके ही किसी डिज़र्विंग कैंडिडेट को आगे ले जाएगा।
डेमोक्रेटिक राइट के बारे में बताइए।
हाँ, हाल ही में आपने देखा होगा श्रीनगर इलेक्शंस हुए, तो श्रीनगर इलेक्शंस में क्या हुआ, तीस से चालीस फीसद लोग बस बाहर आए वोट देने, और जो बाकी साठ परसेंट लोग हैं वो घर में बैठे रहे, उन्होंने वोट नहीं दिया। अब कल को उनके मसाइल होंगे, वो रोएंगे जी हमारी ये बातें पूरी नहीं हो रही है, आगे तक नहीं जा रही है, तो वहाँ पे हम ब्लेम किनको करेंगे? हम ब्लेम उनको करेंगे because वो घर से बाहर नहीं आए, जबकि उनके पास ये हक था, वो आ, किसी डिज़र्विंग बंदे को आगे ले जा सकते थे, पर उन्होंने ऐसा नहीं किया। और एक बात मैं कहना चाहूँगी, यहाँ पे लगता है कि वोट देना नहीं है, ऐसे वैसे लोग हिचकिचाते हैं वोट देने से पहले, बट मैं कहूँगी ये आपका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, आप पीछे क्यों हटेंगे? आप वोट देना कोई गलत बात नहीं है। मैं आ, माँ अपनी माओ को, बहनों को, यंगस्टर्स को ये बोलना चाहूँगी, आप प्लीज़ ऐसे बंदे को वोट दें जो आपकी मदद कर सके, जो डेवलपमेंट ला सके। तो बस जब जब आ, मैंने लॉ ज्वाइन नहीं किया था तो मुझे भी ऐसा लगता था शायद हमें वोट नहीं करना चाहिए, क्या ही फ़र्क पड़ेगा, ऐसा सब कुछ। बट जब मैं आई, मैंने लॉ पढ़ा, अपनी राइट्स के बारे में पढ़ा, तो मुझे लगा नहीं ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, हम पीछे क्यों हटे, हमें मौका मिल रहा है अपना पसंदीदा नुमाइंदा चुनने का, हम पीछे क्यों हटे, हम दिल से दिमाग से सोचेंगे और हम अपने पसंदीदा इसको कैंडिडेट को आगे ले जाएंगे। और
मैं इंजीनियर साहब की बात करना चाहूँगा यहाँ पे, क्योंकि इनडायरेक्ट बात करनी नहीं चाहिए, बात तो डायरेक्ट ही होनी चाहिए। तो सवाल भी आपका शायद इशारा वहीं पे था। मैं ये कहना चाहूँगा कि पाँच साल पहले, पाँच साल उनको जेल में हो गए, आज तक आवाज़ नहीं उठी। आज आवाज़ें उठ रही हैं कि वोट डालो। क्या वोट डालने से इंजीनियर साहब बाहर आ जाएंगे? ये बड़ा क्वेश्चन मार्क है। हमारे देश में एक कानून है जिसके तहत चाहे हमारा प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे हमारा कोई पार्लियामेंट मेंबर हो, अगर वो किसी एक्ट के अंदर बुकड है, He has to face the trial. तो एक ट्रायल होती है, let court decide, ठीक है, वो कोर्ट डिसाइड करेगा कि क्या होगा उनके साथ। वो एक कोर्ट का मसला है। लोग सेंटिमेंट्स पे आके वोट ना डालें, मैं यही कहूँगा। आज अगर हम देखें, सिर्फ इंजीनियर साहब जेल में नहीं है, जैसे सर ने भी हवाला दिया कि बहुत सारे जेलों में हैं, उनका क्या क्या उनके लिए आवाज़ें उठ रही हैं? हमें तो नाम भी नहीं पता। कुछ लोग ऐसे भी हमारे जेलों में, हमें उनका नाम तक नहीं पता है। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि ये हम वोट काट कास्ट कर रहे हैं, ये हमारा डेमोक्रेटिक राइट है। हम किस लिए कास्ट कर रहे हैं, इसके कुछ पर्पज़ हैं। पर्पज़ ये है कि हम हमारा एक मेंबर चुनेंगे जो पार्लियामेंट में जाएगा, पार्लियामेंट में हमारी आवाज़ उठाएगा। होती है, लेकिन at least government is responsible. तो मैं ये कहना चाहूँगा कि कल को ऐसा नेता है जो एटलीस्ट हमारी बात आगे तक पहुँचाए। रही इंजीनियर साहब की इंजीनियर साहब की बात, जो अभी जेल में है, हमें अफसोस है। हम उस बात पे सेंटिमेंट्स के साथ हैं लोगों के कि जो ट्रेंड बन रहा है, बट इस बेस पे वोट कास्ट करना मुझे लगता है ये मुनासिब नहीं है। But that is the right of the people, they will choose their member as usually. But मैं ये नहीं कहूँगा कि आप किसको वोट डालें, कहाँ डालें। मैं बस इतना कहना चाहूँगा, आपके वोट का फ़ायदा सिर्फ आपको नहीं है, आपकी पूरी कौम को है। तो वोट के रिलेटेड ही है, जैसा कि आज ट्रेंड में वही चल रहा है। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि it's a democratic right, जैसे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी है, is for the people, of the people, by the people. ठीक है, ये तो एक बहुत बड़ा कोट है डेमोक्रेसी का। तो डेमोक्रेसी को फॉलो करते हुए हम ये कहेंगे यूथ से, जो नए हैं, पहली बार वोट डाल रहे हैं उनसे भी, और जो पहले वोट डाल चुके हैं उनसे भी, कि वो बिल्कुल बाहर आएँ, अपनी पावर दिखाएं और अपना एक डिज़र्विंग जो नेता होगा उनका, जो मेंबर होगा उनका, वो चूज़ करें। कहना चाहूँगा कि दो हज़ार उन्नीस से पहले वाला ट्रेंड ही फॉलो हो रहा है। जैसे लोग सेंटिमेंट्स की बात करें, यहाँ पे वो असली शेरा नकली शेरा वाला वो कोट था पहले का, वो पहले यूज़ करते थे लोग, अब सेम फॉलो कर रहे हैं, वही वही ट्रेंड चल रहा है जो पहले दो हज़ार उन्नीस से पहले वो चल रहा था। उसके बाद बख्शी साहब का एक वो कोट है, चज्जी लाश हिम्मत सहित चज्जी लाश में सहित, वो वो सब जी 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 आ, उसमें ये कहना चाहूँगा कि ये ऐसा कोई ट्रेंड है जो दो हज़ार उन्नीस से पहले सेम चलता आ रहा है।
वो शेख अब्दुल्ला और बख्शी साहब। हाँ,
तो लोग सेंटिमेंट्स में आ रहे हैं, सेंटिमेंट्स में ना आए, खुल के वोट दें, ऐसे नेता को वोट दें जो नो, जो नेता कल को आपकी बात पार्लियामेंट में कर सके। जनरल अवेयरनेस के लिए है कॉन्फ्रेंस कि ताकि लोगों को समझ आए कि किसी भी हमें सेंटिमेंट्स में नहीं आना है, किसी तरह का ऐसा दिमाग में चीज़ नहीं लेनी है कि हमें वोट कास्ट करना है, हमें पार्लियामेंट मेंबर चुनना है, वो मेंबर जो कल को हमारी बात कर सके, जो कल को दिखा सके पावर कि मैंने कुछ किया। ये नहीं करना है कि दो हज़ार उन्नीस से पहले जब हम देखते थे जो प्रीवियस वोट्स ट्रेंड चले आ रहे हैं, उसमें हमने चेंजिंग देखी देखी भी है, अभी बहुत सारी चेंजिंग आई है और इंशाल्लाह इसके बाद भी हमें होप है, लगता है लोग सड़कों पे हैं, वोट के लिए हैं, तो एक नई चेंजिंग आएगी। आज की यूथ एजुकेटेड है और उनको कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। वो समझते हैं आ, पहले हमारे साथ क्या हुआ, कहाँ से हम कहाँ पहुँचे हैं। अब वो समझते हैं कि vote is the only thing जो चेंज कर सकती है सिनेरियो। वोट कास्ट करके ही हम जब भी एक नेता को सामने लाएंगे जो एक डिजर्विंग कैंडिडेट होगा, मैं अनडिजर्विंग की बात नहीं करना चाहूँगा यहाँ पे, जो एक डिजर्विंग कैंडिडेट होगा वही इस आ, इस चीज़ को चेंज कर सकता है और कश्मीर के हालात को चेंज कर सकता है। जो हालात बने हुए थे, आज लोगों ने एक बार फिर से डेमोक्रेसी पे भरोसा किया हुआ है। तो मेरे कहने का मतलब और हमारे कॉन्फ्रेंस का भी यही मतलब है कि यूथ खुल के बाहर आए। मैं तो कहता हूँ हंड्रेड परसेंट वोटिंग होनी चाहिए कि कल को ऐसा नेता है जो एटलीस्ट हमारी बात आगे तक पहुँचाए। रही इंजीनियर साहब की इंजीनियर साहब की बात जो अभी जेल में है, हमें अफसोस है, हम उस बात पे सेंटिमेंट्स के साथ हैं लोगों के कि जो ट्रेंड बन रहा है, बट इस बेस पे वोट कास्ट करना मुझे लगता है ये मुनासिब नहीं है। But that is the right of the people, they will choose their member as usually. But मैं ये नहीं कहूँगा कि आप किसको वोट डालें, कहाँ डालें। मैं बस इतना कहना चाहूँगा, आपके वोट का फ़ायदा सिर्फ आपको नहीं है, आपकी पूरी कौम को है, आपकी कम्युनिटी को है। आप अगर वोट डाल रहे हो, आप सेंटिमेंट्स पे आके वोट डाल रहे हो, क्या आप खुद का बेनिफिट देख के डाल रहे हो कि पूरी कम्युनिटी का बेनिफिट देख के डाल रहे हो? हमें रोड्स चाहिए, हमें बिजली चाहिए, हमें जो यहाँ फैसिलिटी कश्मीर में आज तक छीनी गई, इतने बड़े स्कैम्स किए गए, उन स्कैम्स से हमें बाहर आना है। हमें ऐसा नेता चाहिए जो कल को हमारी बात कर सके। बाकी लोगों से यही कहना चाहूँगा, आप वोट कास्ट करें। आ, मैंने आ, कह रहा कि सिक्सटी परसेंट या फिफ्टी परसेंट पे रोको, इवन नाइन्टी परसेंट लोग बाहर आएँ। जैसा ट्रेंड चल रहा है नॉर्थ कश्मीर में, अच्छा लग रहा है कि लोग डेमोक्रेसी पे आ, बात कर रहे हैं, डेमोक्रेसी के साथ हैं, लोग समझ रहे हैं अब बात को, अब यूथ समझ रही है कि सही क्या है, गलत क्या है। तो ये आ, अच्छी बात है, देख के अच्छा लगता है। एज ए लॉ स्टूडेंट मैं यही कहूँगा सबसे कि एटलीस्ट जो भी चीज़ें हो, बातों पे यकीन ना किया जाए। आज हर एक के पास मोबाइल फ़ोन है, गूगल है, गूगल किया जाए, आ, बैकग्राउंड चेक किया जाए सबका। इवन मैं कहता हूँ जो भी नेता है इनके चेक करो बैकग्राउंड्स, कौन कैसा है, किसने क्या किया है, कौन कितना कर सकता है, ये सब चीज़ें चेक करने के बाद आप वोट कास्ट करो। वोट कास्ट का हक है।
डिग्निटी की बात यहाँ पर आदमी पार्टी
कहीं डिग्निटी की, डेवलपमेंट की, बहुत सारे नेता हैं हमारे, अच्छा लगता है सुन के कि डेवलपमेंट की बात हो रही है, डिग्निटी की बात हो रही है, लेकिन वो सब चीज़ें एक जैसे सब नेता एक मैनिफेस्टो लेके आते हैं, मैंने तो मैनिफेस्टो वैसे देखा नहीं किसी का, ठीक है, तो अगर मैनिफेस्टो ही नहीं है किसी का, कोई मैनिफेस्टो लेके आ नहीं रहा है, तो लोगों को कैसे समझ आएगा कि इसके मैनिफेस्टो में क्या है। हम लॉयर्स हैं, हम अपनी बात करें, हमारी बात भी नहीं की जा रही है कहीं पे। क्या एक लॉयर्स कम्युनिटी नहीं होनी चाहिए? क्या इन पे एक आ, आ, मैं कहूँगा इनमें इन इनकी एक बॉडी नहीं होनी चाहिए? इसके लिए कोई बात नहीं कर रहा है। मैनिफेस्टो की आ, आ, बात तो दूर की है। यहाँ पे लोग मुझे लगता है ज़्यादातर अब वो ट्रेंड, प्रीवियस ट्रेंड जो फॉलो करते आ रहे हैं वही सेम करते जा रहे हैं। और आ, मैंने पहले ही कहा आपसे, जितनी पॉपुलेशन है वो पूरी पॉपुलेशन कभी इधर है कभी उधर है, ये वही वाला ट्रेंड से फिर से फॉलो हो रहा है। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा नई जो हमारी यूथ है कि किसी ऐसी चीज़ पे ना जाएं और वोट कास्ट करें। वोट कास्ट इसलिए करें ताकि उनको समझ आ जाए कि जो हो रहा था वो अब फ्यूचर में ना हो। से ये देखना चाहिए कि हमारी गवर्नमेंट्स ने आज तक हमारे साथ क्या किया है, कितने धोखेबाजियाँ हुई हैं हमारे साथ, उन धोखेबाजियों से बाहर आना चाहिए। अगर उनको लगता है कि एक ट्रेंड क्या होता था, हमारे श्रीनगर के अंदर इतनी वोटिंग नहीं होती थी जो रिसेंटली हुई है। परसेंटेज आप मीडिया से हो, आपको बखूबी पता है कि परसेंटेज क्या रहती है आजकल वोटिंग की। तो यूथ समझ चुका है, यूथ जान चुका है कि हमें आना है, हमें वोट देना है, वोट समझ चुके हैं। और मैं एक और बात जो इम्पोर्टेंट बात है ऐड करना चाहूँगा, मैं हर एक ये नेता से भी कहना चाहूँगा कि अब मेहरबानी करके कश्मीरियों पे इंसाफ किया जाए। जो हुआ सो वो कश्मीरी में भी भूल जाएं, लेकिन अब आगे एक बार फिर से डेमोक्रेसी पे लोग भरोसा कर रहे हैं, सामने आ रहे हैं, और ये भरोसे वाली बात है कि भरोसा अब ना तोड़ा जाए।
क्या इस किसी।
स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स ऑफ लॉ, ये हर एक इंसान का, हर एक आदमी का, हर एक औरत का फ़र्ज़ बनता है कि वोट कास्ट करे। अपना वोट अगर हम कास्ट करेंगे उस।